फंड जुटाने के प्लान पर उछला Grasim Industries का शेयर, छुआ बावन वीक का हाई। Grasim Industries के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की एक मीटिंग 16 अक्टूबर को होने वाली है। इस मीटिंग में इक्विटी शेयर या अन्य सिक्योरिटीज के माध्यम से फंड जुटाने के प्रस्ताव पर चर्चा की जाएगी। वित्त वर्ष 2023 से 24 की अप्रैल से जून तिमाही में Grasim Industries का कंसोलिडेटेड बेसिस पर मुनाफा 18 प्रतिशत घटकर एक करोड़ रुपए रह गया था। एक साल पहले इसी अवधि में यह 1933 करोड़ रुपए था। गुरुवार 12 अक्टूबर को आदित्य बिरला ग्रुप की कंपनी Grasim Industries के शेयरों में अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। शेयर बावन सप्ताह के उच्च स्तर को छू गया है। इसकी वजह कंपनी की फंड रैगिंग प्लानिंग है, जिसे लेकर अगले सप्ताह बोर्ड की मीटिंग होने वाली है। इस खबर के बाद 12 अक्टूबर को Grasim Industries का शेयर सुबह बढ़त के साथ बीएसई पर एक हजार नौ सौ चौरानवे दशमलव नौ पाँच और एनएसई पर एक हजार नौ सौ नब्बे दशमलव नौ शून्य रुपये पर खुला। दोपहर होते होते शेयर ने पिछले बंद भाव से दो प्रतिशत से ज्यादा की तेजी के साथ बीएसई पर दो हजार इक्कीस दशमलव नौ पाँच रुपये और एनएसई पर दो हजार बाईस रुपये का मार्क छू लिया। यह शेयर का छू बावन सप्ताह का उच्च स्तर है। बीएसई पर शेयर बुधवार को एक हजार नौ सौ उनासी दशमलव पाँच शून्य रुपये पर और एनएसई पर एक हजार नौ सौ अस्सी दशमलव एक शून्य रुपये पर बंद हुआ था। बुधवार 11 अक्टूबर को कंपनी ने शेयर बाजारों को दी गई सूचना में कहा था कि Grasim Industries के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की एक मीटिंग 16 अक्टूबर को होने वाली है। इस मीटिंग में इक्विटी शेयर या अन्य सिक्योरिटीज के माध्यम से फंड जुटाने के प्रस्ताव पर चर्चा की जाएगी। फंड रैगिंग के लिए rights issue, qualified institutions placement, preferential issue जैसे तरीकों की मदद ली जा सकती है। फंड रैगिंग प्रस्ताव और इसके तरीके को बोर्ड से मंजूरी मिलने के बाद नियामकीय मंजूरियां ली जाएंगी।